नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आप देख रहे हैं Banking Wallah. मैं कभी-कभी सोचता हूं कि लोग या सिचुएशन या कोई संस्था किसी भी लेवल पे इरिस्पॉन्सिबल कैसे हो सकती है। एक बच्चा जो बैंकिंग की तैयारी कर रहा है, इंश्योरेंस की तैयारी कर रहा है, जिसको अपना कैरियर सेट करना है, क्या ये जानबूझ के कोई मिस्टेक होती है क्या कि भाई तीस तारीख को IBPS PO mains का एग्जाम है और आपने तीस तारीख का nicl assistant का एग्जाम दे दिया? एक बच्चा जो इंश्योरेंस को भी फोकस कर रहा है, जिसका IBPS PO प्री भी क्लियर हुआ है, क्या करे वो बताइए? मतलब वो एग्जाम ना दे या दोनों में से चूज करे, बैठ के सोचे पहले, सारी तैयारी पहले साइड कर दे कि नहीं यार मैं पहले ये सोचता हूं कि मेरे लिए IBPS PO ज्यादा बेहतर है कि nicl assistant ज्यादा बेहतर है। मतलब क्या मंशा है, मेरे को नहीं समझ में आता। अगर आपने तीस तारीख को एग्जाम ये दे दिया, इकतीस को आप कर दीजिए भाई, वीकेंड्स में दो दिन होते हैं, आप दो दिन अलग से कर दीजिए। और ये एक बार आज नहीं हुआ है, ये कम से कम नहीं तो 2023 में, 2022 में कई बार हो चुका है और मुझे लगता है कि अब जो है इस पे बात उठानी बहुत आवश्यक है। मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है आईबीपीएस संस्था से कि आप प्लीज इस तरह के मैटर को कंसीडर करें। आप प्लीज समझें कि एक बच्चों के भविष्य के साथ ये ये छोटी-छोटी चीजें जो है वो खिलवाड़ के तौर पे आती हैं। एक बच्चे ने फॉर्म भरा होगा, आपको नहीं पता है कि शायद उसके घर की परिस्थिति क्या है। 500, 700, 800 रुपए हो सकता है आपके लिए आसान होगा, लेकिन कोई ऐसा बच्चा जो मिडिल क्लास से भी नीचे है, जिसके लिए पैसा इतना भी बहुत जो है वो ज्यादा होता है, सोचिए कैसे जो है वो अरेंज किया होगा। और आपने बता दिया कि भाई तेरा IBPS PO mains हो गया है तो तू IBPS PO mains दे, nicl देने की आवश्यकता नहीं है। मेरी आज हम्बल रिक्वेस्ट है, मैं आईबीपीएस से डायरेक्टली बात करना चाहता हूं। मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, प्लीज बच्चे जो हैं अपना कैरियर देने बैठे हैं। आपको पता है कि देश में बेरोजगारी की दर क्या है। हर एक बच्चा दिन रात एक करके मेहनत कर रहा है, वो दुनिया में सारी चीजें छोड़ के केवल अपने लक्ष्य में फोकस कर रहा है। और एट the end आप ये बता देते हो कि एक दिन में दो एग्जाम है, तुम चूज कर लो तुम्हें क्या करना है। ऐसा नहीं है कि बच्चा IBPS PO mains देने में सक्षम नहीं है या nicl assistant देने में सक्षम नहीं है, लेकिन अगर आप एक ही दिन दोनों कर दोगे तो भाई एक, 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 एक स्टूडेंट क्या करेगा यार। मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है आईबीपीएस की संस्था से कि आप जो है इस तरह को, इस तरह के मैटर को संज्ञान में लें। अभी शाम को मैंने जो है वो आईबीपीएस के कस्टमर केयर में भी बात करने की कोशिश करी है, मेरी बात नहीं हो पाई। मैं आजकल में फिर बात करूंगा और इस कंसर्न को जरूर रेस करूंगा, क्योंकि ये हर बच्चे के लिए बहुत आवश्यक है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। इस तरह के मैटर अगर बार बार आ रहे हैं तो ये कंसर्न रेस करना जरूरी है ताकि आईबीपीएस को ये बात समझ में आए, उसे ये पता होना चाहिए कि एक साथ अगर दो एग्जाम्स हैं तो भाई क्लैश नहीं होने चाहिए। आप एक दिन बाद में कर दो, क्या दिक्कत है भाई। तीस तारीख को अगर आपका IBPS PO mains है, आप इकतीस को nicl कर दो या आप इसको जो है वो इंटरचेंज कर लो। एक बच्चे के कैरियर से आप खिलवाड़ नहीं कर सकते हैं।
एक बच्चा जो है वो शायद वो इंश्योरेंस को भी उतना ही जो है वो तवज्जो दे रहा है जितना IBPS PO mains सॉरी क्या कहते हैं जो प्री क्लियर हुआ है उसको तवज्जो दे रहा है। आप उसको इस आ, मतलब झंझट में मत पालिए कि भाई वो बैठे और बैठ के अगले सात दिन में ये सोचे कि मुझे कौन सा एग्जाम देना है। ऑलरेडी आज जो है वो 21-22 तारीख हो गई है, 30 तारीख को एग्जाम है। आप बताइए आठ दिन के टाइमिंग में कौन सी प्रिपरेशन होती है? हमने क्या किया, हमने एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ का एक डेटा जो कि एज पर सभी शिफ्ट में बच्चों ने दिया था उसको हमने बना के एक बच्चों को प्रस्तुत कर दिया। बच्चे उससे देख के कि हाँ सर मेरा नंबर इसके आसपास है, एक अनहोनी में तैयारी कर रहे हैं कि अरे सर मुझे नहीं पता है कि मेरा क्लियर होगा कि नहीं क्लियर होगा, लेकिन मैं कर रहा हूं। हालांकि इसका वीडियो मैंने किया था जहां मैंने आपको बताया है कि भाई अगर आपका मेंस नहीं भी क्लियर होता तो आप चिंता मत करिए, ये मेंस की जो पढ़ाई है ये सभी एग्जाम्स में आपके काम आएगी। कल आपका एसबीआई क्लर्क क्लियर होगा तो उसके मेंस में भी आपको आज की मेंस की पढ़ाई काम आएगी। लेकिन एक बच्चा सोचिए कितना डर में पढ़ाई कर रहा होता है कि भाई मोटिवेशन नहीं है, उसे यह मालूम नहीं है कि यार मैं जिस एग्जाम की तैयारी कर रहा हूं वो क्लियर होगा कि नहीं होगा। इसलिए हम्बल रिक्वेस्ट है, ये छोटी छोटी बातों को संज्ञान में लीजिए, है ना। एक बच्चा दिन रात एक करके तैयारी कर रहा है, वो एक प्रकार से डिपेंडेंसी रख रहा है कि आप जो है हर चीजों में उसके लिए पार्शियलिटी, हालांकि उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये जो छोटे छोटे मैटर्स हैं इनको आपको एड्रेस करना पड़ेगा। ये एक बच्चे के हित की बात है, उसके भविष्य की बात है, उसके फ्यूचर की बात है। मुझे मुझे उम्मीद है कि आप इस बात को समझेंगे और इस पे जो है हम एक सही मार्गदर्शन करेंगे। मैं सारे बच्चों को जिनका IBPS PO pre clear हुआ है बहुत बहुत शुभकामनाएं। हमने एक मेंस का बैच है ना और एक हमने टेस्ट सीरीज लॉन्च करी है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, बिल्कुल चिंता मत करिएगा, इसमें कोई आपको फी नहीं पे करनी है। आप सारे बच्चे जिनका प्री क्लियर हुआ है मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा कि सर हमें भी जो है वो मेंस का बैच चाहिए, हमें भी टेस्ट सीरीज चाहिए, हम आपको प्रॉपर अवेल करवा देंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट अवेल करवा देंगे, बिल्कुल चिंता नहीं करनी है। तो जिनका भी क्लियर हो गया है बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप एक बार अपना जो है वो कमेंट वीडियो के कमेंट सेक्शन में प्रॉपर जो है वो मेंशन कर दीजिएगा, ठीक है भाई, ओके। चलिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, बेस्ट विशेष आप सभी को। अगले आठ दिन की तैयारी प्रॉपर वे में, बेटर वे में करनी है। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.